नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में कोरोना से ज़्यादा सड़क दुर्घटना के अंदर मौतें हो रही हैं। अब कोरोना ज़्यादा डिस्कस में क्यों था? क्योंकि ये नया आया हुआ था और इससे काफ़ी ज़्यादा लोग जो थे वो डरे हुए थे। भाई देखो कोरोना से इतने लोग मर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में जो ज़्यादा डेथ हो रही है वो सड़क दुर्घटना से आ रही हैं। अब लोग इसकी बात क्यों नहीं कर रहे? सिंपल सा रीज़न है, क्योंकि ये एक आम चर्चा हो गई है, ये नई नई चर्चा थी इसलिए इसके बारे में बात हो रही थी। लेकिन एक्चुअल में अगर डेथ देखी जाए तो सड़क दुर्घटना से बहुत ज़्यादा मौतें हो रही हैं जितनी कोरोना में नहीं हुई, प्रतिदिन के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। तो आज हम अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Road Accidents जो India में हो रहे हैं तो उसमें कितने लोगों की डेथ हो रही है और गवर्नमेंट क्या-क्या पॉलिसीज लेके आ रही है ताकि ये एक्सीडेंट कम किए जा सकें, और पूरे विश्व में क्या-क्या काम किए जा रहे हैं ताकि वो एक्सीडेंट जहां पर भी हैं वो एक्सीडेंट वो कम कर सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ministry of road and transport and highway, ये खुद गवर्नमेंट बोल रही है, उन्होंने बोला है कि Indian Road Accidents जो scenario है, प्रतिदिन देखिए प्रत्येक दिन 415 मौतें और कई लोग जो हैं वो घायल हो रहे हैं, जो कोविड-19 की तुलना में बहुत ज़्यादा गंभीर है। तो ये अभी देखिए कोरोना जो था वो एक नई-नई बीमारी थी, लोगों को पता नहीं था, उससे डेथ हो रही थी, तो लोग उससे काफ़ी ज़्यादा डर रहे थे और बोल रहे थे कि कोरोना ज़्यादा खतरनाक है। अरे खतरनाक तो Road Accidents है आपके सामने यहाँ पर, इससे कितनी ज़्यादा जो डेथ है वो जो हो रही हैं। अभी एक आपके सामने डेटा बताता हूँ कि ज़्यादा जो डेथ है वो Road Accidents में किस कारण हो रही है। तो यहाँ पर आप ये चार्ट देखेंगे ना, तो देखिए होता है ना कि दारू पी के अ, कोई कहता है कि दारू पी के गाड़ी चला रहा है तो उस वो एक्सीडेंट कर देगा, कोई नशा लेके चला रहा है तो उससे एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि 2021 में सड़क दुर्घटना की वजह से 1.5 लाख से अधिक लोगों की मौत हुई है 2021 में। और ये जो scenario जो है वो एक साल का नहीं है, ये हर साल इतना ही रिपीट होता रहता है। खुद एनसीआरबी यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये कहता है, 2021 की उसकी रिपोर्ट है, उसके अकॉर्डिंग सड़क दुर्घटना में होने वाली कुल मौतों में जो नशीली दवा है, जो शराब है, यानी कि नशे में जो ड्राइविंग से होने वाली जो मौत है उसका हिस्सा 1.9% है। बोले तो 100 लोग अगर डेथ हुई उनकी Road Accidents में से, लगभग उसमें से दो जो लोग हैं मान लो आप, वो किससे उन-, उनकी डेथ हुई है, वो शराब पीकर गाड़ी चला रहे थे, नशीली कोई दवा लेकर या नशे में वो ड्राइविंग कर रहे थे।
90% जो मौतें हैं वो किस कारण हो रही हैं, मतलब इस 100 में से जो 90 लोगों की जो मौत हो रही है वो किस कारण हो रही है? भाई वो स्पीड ज़्यादा के कारण। उनकी स्पीड बहुत तेज़ थी, ओवरटेक करने की कोशिश कर रहे थे, खतरनाक ड्राइविंग कर रहे थे, उन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखे, उन्होंने हेलमेट नहीं लगा रखे। आप देखते होंगे, इवन मैं तो खुद इंस्टाग्राम पे कभी-कभी ऐसी चीज़ें या फिर यूट्यूब पे कभी ऐसे ही स्क्रॉलिंग कर रहा हूँ तो, तो वहाँ पर रील्स के अंदर या जो भी शॉर्ट्स चलते हैं यूट्यूब पे, तो वहाँ पर मैं देखता हूँ कुछ ऐसे ऐसे नौजवान हैं जो स्टंट कर रहे हैं या फिर अपने आप को पॉपुलर करने के लिए बाइक बड़ी स्पीड से चला रहे हैं, बिना हेलमेट के हाथ छोड़ के वो बाइक चला रहे हैं। तो ये जो सारी चीज़ें जो हैं इन सब चीज़ों को बढ़ाती हैं, मौतें होने के कारण जो है वहाँ पर निकल के हमारे सामने आते हैं। विश्व बैंक की एक रिपोर्ट आई 2019 के अनुसार, उसने बात बोली कि भारत सड़क दुर्घटनाओं में शीर्ष 20 देशों में पहले स्थान पर है। तो ये काफ़ी ज़्यादा गंभीर बात है। तो देखिए आपके सामने जो आंकड़े निकल कर आ रहे हैं वो कितने ज़्यादा खतरनाक है, कोविड से भी ज़्यादा खतरनाक है। अब जो कारण क्या है उनके बारे में बात कर लेते हैं, क्यों क्यों हो रही है डेथ। एक हमारे सामने आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिसिट, मतलब कि जो बुनियादी ढांचे उसकी कमी है। देखिए सड़क और जो व्हीकल्स हैं उनकी जो स्थिति आपकी देखते हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा पैथेटिक है, यानी कि बहुत दयनीय स्थिति है। खराब सड़क की आप डिज़ाइन देखेंगे, इंजीनियरिंग सामग्री या फिर निर्माण की जो क्वालिटी है उसमें आप कमी देखेंगे, खासकर वहाँ पर जहाँ एक शार्प मोड़ आता है, शार्प कर्व आता है, तो वहाँ पर आप देखिए सिंगल लाइन के अंदर कैसे रोड का डिज़ाइन है, वहाँ पे क्वालिटी कैसे लगाई गई है, जो व्हीकल चल रहे हैं वो कैसे हैं, तो ये सारे जो है यहाँ पर आप देखेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिसिट हमारे सामने निकल कर आता है। फिर आता है लापरवाही और जोखिम, ओवर स्पीडिंग के कारण, शराब और ड्रग्स के कारण, थकान, बिना हेलमेट के सवारी करना, सीट बेल्ट ना लगाना, ये सारी चीज़ें जो है वो लापरवाही के कारण हो रही, नहीं, लापरवाही आप दिखा रहे हैं तो इसके कारण जो है वो डेथ बढ़ती जा रही है Road Accidents में। फिर एक जो मेजर मुझे बहुत एक इम्पोर्टेंट ये टॉपिक, टॉपिक क्या एक पॉइंट लगा जिसको मुझे लगा हाईलाइट करना चाहिए कि डिस्ट्रैक्शन हो रही है। आप ड्राइविंग कर रहे हैं, ड्राइविंग करते समय अगर आपने फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, देखिए सबसे बड़ा एक जो रिपोर्ट में पता चला है कि मोबाइल फ़ोन पर बात करना सड़क दुर्घटना का एक मुख्य कारण बन गया है। तो फ़ोन पे बात करना एक आम चलन हो गया है, भाई फ़ोन लगा लिया या फिर गाने सुन रहे हैं या फिर वो बात कर रहे हैं, जो डिस्ट्रैक्ट करता है आपको व्हीकल चलाने में। फिर एक ओवरलोडिंग हमारे सामने आता है, भाई लोग इतना ओवरलोड करते हैं सामान अपने जो व्हीकल होते हैं उनके अंदर, भाई दोबारा से चक्कर ना मारना पड़ जाए तो इसलिए वो अपनी बचत करने के लिए यहाँ पर ओवरलोडिंग कर लेते हैं। फिर आता है भारत में जो कमज़ोर वाहन सुरक्षा मानक यानी कि weak vehicle safety standard in India. 2014 में global new new car assessment programme इनके द्वारा एक क्रैश टेस्ट से पता चलता है कि भारत में कुछ सबसे ज़्यादा जो बिकने वाली जो कार मॉडल है वो फेल हो गई संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन के फ्रंटल इम्पैक्ट क्रैश टेस्ट में। भाई इन्होंने एक टेस्ट करवाया यूएन ने, जो ज़्यादा भारत के अंदर कारें बिकती हैं उन्होंने हिस्सा लिया और उनका ये काम करवाया, मतलब उनके ये क्रैश टेस्ट करवाया गया तो वो फेल हो गई, वो जो जितनी रेटिंग होती है उसके ऊपर खरी नहीं उतर पाए। एक हमारे सामने आता है एक लैक ऑफ अवेयरनेस। देखिए air bag, anti lock braking system, ये जो सुविधाएं हैं, जो सुरक्षा सुविधाएं, इनके बारे में लोगों को पता ही नहीं है, जागरूकता की कमी है, तो इस कारण क्या हो रहा है कि एक्सीडेंट में और ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है। अब क्या प्रभाव पड़ता है, इम्पैक्ट क्या पड़ता है? सबसे पहले अगर मैं बात करूं इम्पैक्ट की, अगर इकोनॉमी के ऊपर, आर्थिक के ऊपर, तो विश्व बैंक के अकॉर्डिंग सड़क दुर्घटना में भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रत्येक वर्ष अपनी जो जीडीपी है उसको तीन से पाँच परसेंट उसका भुगतान करना पड़ता है, तीन से पाँच परसेंट। अगर मैं सोशली बात करूं, यानी सामाजिक रूप में बात करूं, परिवार का, परिवार पर बोझ बढ़ता है। देखिए सड़क दुर्घटना के कारण होने वाली जो मौत है उसकी वजह से जो गरीब परिवार है लगभग उनकी सात महीने की जो घरेलू आय है वो कम हो जाती है, जिसके कारण जो पीड़ित परिवार है वो और ज़्यादा गरीब और और ज़्यादा वो कर्ज के चक्कर में फंस के रह जाते हैं। फिर हमारे सामने आते हैं वल्नरेबल रोड यूजर, वी आर यू। ये वो लोग होते हैं जो अपना रास्ता, मतलब कि जॉब पे जाने के लिए सड़क पर पैदल चल रहे हैं, सड़क का यूज़ कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा आप देखिए गंभीर चोटों में कुल मामलों में से आधे से अधिक हिस्सेदारी वी आर यू वर्ग की है। सबसे ज़्यादा इनको भुगतना पड़ता है, जबकि ये व्हीकल्स नहीं चला रहे होते तब भी इनको, मतलब देखिए आप कितनी बड़ी एक, एक आश्चर्यजनक बात है कि ये जो वी आर यू वर्ग द्वारा दुर्घटनाओं के बड़े बोझ को सहन किया जाता है, कितनी बड़ी बात है, सोचने वाली है, हमारे सामने ये चीज़ें आती हैं। अब इसके अलावा जो लिंग विशिष्ट प्रभाव यानी जेंडर स्पेसिफिक इंपैक्ट क्या पड़ता है, देखिए पीड़ित परिवार जो है और अमीर दोनों के परिवारों के ऊपर महिला समस्या समस्याओं का सामना करती हैं। अक्सर वे और ज़्यादा काम करती हैं ताकि उनके ऊपर जो जिम्मेदारियां आ गई हैं उन या वे जो देखभाल है, उन जो एक्टिविटीज़ हैं उनके और उनके अंदर और ज़्यादा वो अपने आप को क्या कहेंगे, आ, जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं या फिर जो जिम्मेदारियां हैं उनको और ज़्यादा लेने की वो कोशिश करती हैं। अब विश्व बैंक की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग माने तो traffic crash injury and disabilities the burden on Indian society, एक रिपोर्ट है दो हज़ार इक्कीस, उसमें बोला गया कि पचास परसेंट महिलाएं दुर्घटना के बाद अपनी जो घरेलू आय में गिरावट के कारण काफ़ी ज़्यादा वो प्रभावित हुई हैं। पचास परसेंट महिलाएं। चालीस परसेंट महिलाओं ने दुर्घटना के बाद अपने काम करने के तरीके में बदलाव की सूचना दी, जबकि ग्यारह परसेंट ने जो फाइनेंशियल क्राइसिस निपटने के लिए और ज़्यादा काम ढूंढे उन्होंने और अतिरिक्त काम करने की सूचना दी। कम आय वाले जो ग्रामीण परिवार हैं उसमें छप्पन प्रतिशत की आय की गिरावट, निम्न आय वाले जो शहरी हैं उनमें 29.5 परसेंट की गिरावट और उच्च आय वाले जो ग्रामीण परिवार हैं उनके अंदर 39.5 परसेंट की एक तुलना में सबसे ज़्यादा गंभीर थी। अब देखिए कितनी ज़्यादा कमी आ रही है आय के अंदर, जब एक दुर्घटना होती है उसमें मौत होती है तो कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। ये जेंडर स्पेसिफिक बात हो रही है, महिलाओं को और ज़्यादा कितना काम करना पड़ जाता है।
तो सरकार ने क्या कोई कदम नहीं उठाए? बेशक उठाए हैं। मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019, देखिए एक एक्ट आया हमारे सामने, एमवी यानी कि motor vehicle, motor vehicle amendment act 2019। इसमें क्या किया गया, अभी थोड़े टाइम पहले की बात है, 2019 का ही था, काफ़ी हल्ला हुआ था कि भाई अगर आपने कोई भी ट्रैफिक का रूल तोड़ा तो आपके ऊपर जुर्माना और ज़्यादा लगा दिया जाएगा। बहुत ज़्यादा इसका क्रिटिसिज्म भी हुआ, लेकिन बावजूद इसके जुर्माना लगाने के बावजूद भी जितना इसको प्रभावी रूप से लागू होना चाहिए था वो अभी तक लागू नहीं हो पाया। एक सबसे बड़ी कमी हमारे सामने ये निकल के आती है। फिर सड़क सुरक्षा क्षेत्र आती है हमारे सामने, यानी कि रोड सेफ्टी जोन। सरकार क्या काम कर रही है, जो छोटे क्षेत्र हैं, प्रमुख सड़क होगी या फिर जो हाईवेज हो गए, उनको आइडल बनाने के, यानी कि एक आदर्श सड़क बनाने के काम में लगी हुई है। भाई वहाँ के जो स्थानीय रूप से उपयुक्त उनको और ज़्यादा सुरक्षित बनाया जा सके, ये काम वो कर रही है। एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर भी लेके आ रही है ताकि सड़क की सुरक्षा और ज़्यादा अच्छे से की जा सके। उसको तीन टीयर्स में करने की कोशिश की जा रही है। टीयर वन जिसमें एक मैनेजिंग ग्रुप किया, ग्रुप का काम होगा जो डे टू डे जो है वो ऑपरेशन करेगा और वो एक ऑटोनोमियस और एक फाइनेंशियली एम्पावर्ड एक अथॉरिटी होगी। फिर टीयर टू आती है जिसमें जिला स्तरीय निगरानी होगी। यहीं पर जो एक इमीडिएट अगर सॉल्यूशन चाहिए तो ये प्रोवाइड करेंगे, बजटरी आवंटन करना हो तो ये सब चीज़ें करेंगे, समीक्षा के तरीके तय किए जाएंगे, ये सब काम जो टीयर टू के द्वारा किया जाएगा। फिर टीयर थ्री पे आते हैं जिसमें शीर्ष यानी सबसे टॉप मैनेजमेंट और कंट्रोल आता है हमारे सामने, जो यूनियन या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा संभाला जाएगा। तो तीन टीयर के द्वारा जो है वो सड़क दुर्घटना को कम करने की कोशिश की जा रही है, ये सरकार के द्वारा काम किए जा रहे हैं। इसके अलावा स्पीड डिटेक्शन डिवाइस भी लगाए गए। स्पीड डिटेक्शन डिवाइस जैसे कि आपने मूवीज़ के अंदर देखा है, एक पुलिस इंस्पेक्टर एक ऐसी डिवाइस लेके खड़ा हुआ होता है कि कोई तेज़ी से उसके सामने से गाड़ी निकली और वो यहाँ खड़ा है तो उसने उस मीटर के अंदर उस गाड़ी की स्पीड नोट कर ली। या फिर आपने हाईवेज़ के अंदर भी देखा होगा, दिल्ली की साइड आप जाते हैं, चंडीगढ़ में आप जाते हैं, तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि कैमराज लगे होते हैं, जो कैमरा क्या करते हैं वो स्पीड डिटेक्ट कर लेते हैं कि इस व्हीकल की क्या स्पीड थी, जिससे क्या होता है कि आपके पास चालान भी ऑटोमेटिकली आपके घर पे पहुंच जाते हैं। तो ये सब चीज़ें की जा रही हैं। बेहतर सुरक्षा उपाय किए जा रहे हैं, जैसे कि स्पीड हम्प हो गए, उठे हुए प्लेटफॉर्म हो गए, गोल चक्कर और ऑप्टिकल मार्किंग से सड़क दुर्घटना की काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। फिर बेहतर राज्य समन्वय, यानी कि स्टेट और सेंटर जो कोऑर्डिनेशन है वो और ज़्यादा करने की कोशिश की जा रही है। और वैसे देखा जाए तो ये सही समय भी है कि भाई ऐसा ना हो कि सड़क दुर्घटना से लोगों की जान की कीमत चुकाई जाए, उसकी मतलब अब सोचिए जिस चीज़ को हम कम कर सकते हैं, जिसमें और थोड़ा एफर्ट डाल के लोगों की जान बचाई जा सके, बचाई जा सकती है, तो वो चीज़ क्यों नहीं की जा रही। अब वो कैसे होगा? देखिए अब बजट जो है वो केंद्र सरकार के द्वारा लागू किया जा रहा है या फिर आवंटन किया जा रहा है राज्य सरकार को, तो वो दिया जाना चाहिए ताकि रोड की सेफ्टी जो वो अच्छी की जा सके, सुरक्षित उनको रोड बनाया जा सके। ये सब चीज़ें जो है वो आने वाले टाइम में की जा रही हैं। खैर अगर हम बात करें सड़क सुरक्षा संबंधी जो पहल है उनके बारे में, ग्लोबल लेवल पे बात करते हैं, देखिए, ब्राजीलिया डिक्लेरेशन हुआ था रोड सेफ्टी 2015 में, यहाँ पर भारत ने भी इस, अ, सम्मेलन में साइन किए थे। अब इसमें क्या था, जो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है थ्री सिक्स, थ्री पॉइंट सिक्स, उसको हासिल करने की योजना बनाई गई, जिसमें बोला गया था कि 2030 तक सड़क दुर्घटना में जो होने वाली जो मौत है या जो इंजरीज हैं उनको आधा करना, उसकी संख्या को आधा करना। वहीं ये बात decade of action for road safety 2021 to 23, जो यूएन जो है, यूएन जनरल असेंबली में एक रिजोल्यूशन पास किया गया था, एक्सेप्ट किया गया था, इम्प्रूविंग ग्लोबल रोड सेफ्टी, जिसमें यही बात बोली गई थी कि 2030 तक 50% तक कम करने की बात की गई थी कि जो दुर्घटना है रोड सेफ्टी के, रोड, अ, रोड के कारण जो दुर्घटना हो रही है, Road Accidents हो रहे हैं, उसको 50% तक कम करना है। फिर हमारे सामने इंटरनेशनल रोड असेसमेंट प्रोग्राम आता है। ये एक पंजीकृत, एक रजिस्टर्ड चैरिटी है जो सुरक्षित रोडों के माध्यम से लोगों की जान बचाने के लिए काम करती है। अब भारत के अंदर क्या है, देखिए भारत के अंदर तो एक मोटर वॉन, एक मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट 2019 है, जिसमें मैंने बोला ना यातायात का उल्लंघन करने वाले जो दोषपूर्ण वाहन है, नाबालिगों द्वारा वाहन चलाने आदि के लिए दंड की मात्रा में वृद्धि करें, बहुत ज़्यादा इसका विरोध किया गया। अभी भी वैसे देखा जाए तो इसने इतना अच्छा या फिर बढ़िया काम नहीं करके दिखाया है कि जिसमें रोड की जो एक्सीडेंट है, Road Accidents है, वो कम हो सके और इसको इम्प्रूवमेंट की और ज़्यादा ज़रूरत है। वहीं हम देखें सड़क मार्ग द्वारा वहन अधिनियम 2007 यानी कैरिज, जो होता है ना कि जो सामान लेने वाले जो व्हीकल्स होते हैं, अब उनके लिए भी वहाँ पर जो जिनके व्हीकल चल रहे हैं, भाई किसी ने लूट लिया या फिर उसका एक्सीडेंट हो गया, तो उनकी भरपाई भी जो है वो इस एक्ट के द्वारा जो है वो कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा की जा रही है। फिर हम देखते हैं the control of national highway land and traffic act 2000 भी आता है। भाई एक सड़क बनी, हाईवे बना, इसके आसपास की ज़मीन का भी जो है वो एक तरीके से कंट्रोल किया जाता है सरकार के द्वारा, तो इस नियंत्रण को भी देखा जाता है इस एक्ट के द्वारा कि भी कैसे इसका रख रखाव करना है, अगर किसी ने अवैध कब्जा कर लिया है तो इसको कैसे हटाना है, ये सारे काम जो है इस एक्ट के द्वारा करवाए जाते हैं। वहीं आता है national highway authority of India act 1998। ये क्या काम करती है, जो हाईवे, नेशनल हाईवे होते हैं उनके डेवलपमेंट के लिए, उनके मेंटेनेंस के लिए, उनके मैनेजमेंट का काम जो है वो इसके द्वारा किया जाता है, या फिर इससे रिलेटेड जो भी काम आते हैं वो इसके, इस एक्ट के द्वारा किए जाते हैं। तो आज का जो टॉपिक है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया हो कि रोड सेफ्टी या फिर Road Accidents हमारे देश में कितने ज़्यादा हैं, रोड सेफ्टी कितनी है, भारत का पूरे विश्व में Road Accidents में कितना स्थान आता है, ये तमाम बातें आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। खैर पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.